चलिए यहाँ पे हम बहुत सारे क्वेश्चंस करते हैं, ऐसे क्वेश्चन जिसमें हमको सेम ही काम करना है, लेकिन हम बहुत सारे प्रैक्टिस करेंगे, बहुत सारे वैरायटीज़ के क्वेश्चन करेंगे, ताकि हम एक क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन को दो बाइनोमियल्स के प्रोडक्ट में लिखें और ये काम हमारे लिए एकदम बाएँ हाथ का खेल बन जाए, एकदम हम आसानी से कर पाएँ। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है कुछ x square x square plus ten x plus nine. अब इसे मुझे दो बाइनोमियल्स के प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखना है। तो चलिए मान लेते हैं कि वो दोनों जो बाइनोमियल हैं वो कुछ है x प्लस ए और दूसरा है कुछ x प्लस बी। ठीक है, एक क्वेश्चन जो आपके दिमाग में ये आ सकता है वो ये है कि x प्लस ए है, यहाँ x प्लस बी है, हमने कुछ ऐसा कुछ और मान लीजिए यहाँ पे कुछ x स्क्वायर प्लस बी क्यों नहीं लिया, हमने x प्लस बी ही क्यों लिया? ऐसा इसलिए क्योंकि अब अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा, जैसे कि मैं इसको मल्टीप्लाई करने के लिए क्या करूंगा, इस वाले पूरे एक्सप्रेशन को इस पे डिस्ट्रीब्यूट करूंगा, तो ये हो जाएगा x times x square plus b plus a times x square plus b। जैसे ही मैं ये करूंगा, अब जब मैं इसको मल्टीप्लाई करना शुरू करूंगा, x टाइम्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा x की पावर थ्री। तो यहाँ तो x की पावर थ्री आ गया, लेकिन यहाँ पे तो x की पावर टू ही है, ये तो एक क्वाड्रेटिक है और ये तो एक क्यूबिक एक्सप्रेशन बन चुका है क्योंकि इसकी डिग्री तीन हो चुकी है, हाईएस्ट पावर जो वेरिएबल की है वो तीन तक पहुंच चुकी है। तो ऐसा मैं ले ही नहीं सकता, अगर मैं टू या फिर यहाँ पे पावर थ्री या फिर फोर रखूँ तो पावर्स बढ़ते ही जाएंगे। मुझे अगर एक्स स्क्वायर चाहिए तो मुझे x प्लस ए और यहाँ पे भी मुझे x ही रखना पड़ेगा, तभी जाके मुझे एक क्वाड्रेटिक मिलेगी। तो ये हो जाएगा x टाइम्स x यानी कि x square plus x times b यानी कि बी एक्स प्लस यहाँ b इसको x करते हैं प्लस a टाइम्स x यानी कि a x plus a times b यानी कि ए बी हो जाएगी यहाँ पे। तो अब अगर मैं इन दोनों बीच वाले टर्म को कंबाइन करूँ तो हो जाएगा x square plus b plus a या फिर a plus b times x plus a times b। ये मेरा यहाँ पे ये एक्सप्रेशन आ गया। अब मैं हर बार जो क्वेश्चन करूँगा उसमें मैं इसी चीज़ को कंपेयर करूंगा। इसको देख के मैं ये बोल सकता हूं कि अगर मैं इसको और इसको यहाँ पे कंपेयर करने की कोशिश करूं तो दोनों की केस में जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर वो वन है इस केस में, और इस केस में जो कोफिशिएंट ऑफ एक्स है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, इस वाले एक्स का जो कोफिशिएंट है वो है मेरा ए प्लस बी के बराबर, ए प्लस बी, ये जो दोनों यहाँ पे कांस्टेंट थे ए और बी, ए और बी, ये जो कांस्टेंट पार्ट्स थे यहाँ पे, इनका सम के बराबर है कोफिशिएंट ऑफ एक्स। यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ एक्स ये हो जाएगा मेरा ए प्लस बी के बराबर, A plus B के बराबर। और ये जो यहाँ पे कांस्टेंट पार्ट है, यहाँ पे जो कांस्टेंट टर्म है, कॉन्स कांस्टेंट टर्म, वो हो जाएगा मेरा दोनों a plus B के प्रोडक्ट के बराबर, a times b, ये हो जाएगा मेरा a times b। तो बस इसी को ध्यान में रख के अब मुझे a और b चुनना है। तो एक चीज़ तो मुझे पता चल गई कि a plus B जो है वो है मेरा टेन और a times b जो है वो है मेरा नाइन। तो चलिए अब हम नाइन के फैक्टर्स ढूंढते हैं। तो नाइन के फैक्टर्स क्या-क्या हो सकते हैं, जैसे वन टाइम्स नाइन हो गया, थ्री टाइम्स थ्री हो गया, आ, बस ठीक है। तो क्या तीन और तीन दोनों का सम टेन होगा? नहीं। वन और नाइन, वन टाइम्स नाइन नाइन होता है और वन प्लस नाइन टेन होता है। तो ये वाला जो यहाँ पे मुझे कॉम्बिनेशन मिला वन और नाइन का, वो इस दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। तो मैं बड़े गर्व के साथ ये बोल सकता हूँ कि ए और बी की जो वैल्यू होगी वो वन और नाइन होगी, यानी कि इसके जो दो बाइनोमियल फैक्टर्स होंगे वो हो जाएंगे x plus वन और x plus नाइन। अब आप बोलेंगे यहाँ पे वन और नाइन है, मैंने नेगेटिव वन और नेगेटिव नाइन क्यों नहीं लिया? क्योंकि इन दोनों का प्रोडक्ट भी तो नाइन के बराबर होता है। लेकिन अगर मैं नेगेटिव वन और नेगेटिव नाइन लूँ तो क्या इनका सम टेन होगा? यहाँ पे एक पॉजिटिव सम है और अगर मैं इन दोनों नेगेटिव चीज़ को ऐड करूँ तो मुझे एक नेगेटिव सम मिलेगा और वो होगा नेगेटिव टेन, जो कि मुझे नहीं चाहिए, इसलिए मैंने ये नहीं लिया बल्कि ये लिया। इसलिए इसको मैं फैक्टराइज करके लिख सकता हूँ x plus one times x plus nine के बराबर। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास है यहाँ पे कुछ, मान लीजिए x square plus fifteen x plus fifty. तो अब जो मेरा अभी तक का एक्सपीरियंस है, जो मैंने यहाँ पे देखा, उसको देख के मैं बड़ी आसानी से ये बोल सकता हूँ कि जो a plus B है उसकी वैल्यू फिफ्टीन होगी और जो a times b है दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वो फिफ्टी के बराबर होगा। तो चलिए इस बात को यहाँ लिख लेते हैं। यहाँ पे हम एक बाउंड्री खींच देते हैं, हमारा ये ऊपर वाला काम हो चुका है। अब हम दूसरे क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे a plus B इसकी वैल्यू है वो है मेरी फिफ्टीन के बराबर, जो ये x का कोफिशिएंट है, और जो इनका प्रोडक्ट है a और b का, उसकी वैल्यू जो है फिफ्टी के बराबर है, फाइव ज़ीरो। अब चूंकि फिफ्टी पॉजिटिव है तो इसका ये मतलब है कि a और b दोनों सेम साइन के होंगे। चूंकि अब a b positive है तो मैं कह सकता हूं कि जो यहाँ पे a और b है, both, both are of same sign. क्यों? क्योंकि इनका जो प्रोडक्ट है वो एक पॉजिटिव वैल्यू है, ठीक है। तो या तो ये दोनों नेगेटिव होंगे क्योंकि नेगेटिव टाइम्स नेगेटिव भी पॉजिटिव होता है, लेकिन जो पहला इक्वेशन है उनका सम भी पॉजिटिव है। इसका मतलब कि ए और बी दोनों को पॉजिटिव ही होना पड़ेगा। इसको देख के मैं बोल सकता हूँ, इस ऊपर वाले इक्वेशन को देख के बोल सकता हूँ कि इसका मतलब है कि A and B are positive.
positive. पहले मुझे ये पता चल गया कि दोनों सेम साइन के हैं और चूंकि दोनों का सम पॉजिटिव है तो इसलिए ए और बी को पॉजिटिव ही होना पड़ेगा। तो चलिए अब हम वही चीज़ करते हैं फिर से। 50 के फैक्टर्स यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं। तो 50 के फैक्टर्स यहाँ क्या-क्या हो जाएंगे, तो 1 टाइम्स 50 50 होता है, लेकिन दोनों का सम कभी 50 नहीं होगा। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, हम्म, हम कह सकते हैं 5 टाइम्स 10, 5 टाइम 10, 5 टाइम्स 10 50 होता है और 5 प्लस 10 15 होता है। तो बस मुझे मेरा जवाब मिल गया। और एक्चुअली टाइम के साथ साथ ये हैबिट और बनती जाएगी और आपको इतना करने की ज़रूरत भी नहीं होगी, आप मन में ही ये कॉम्बिनेशन सोच सकते हैं। तो बस ए की वैल्यू हो गई 5 और बी की वैल्यू हो गई 10। तो इसका जो प्रोडक्ट है, इसका जो बाइनोमियल का प्रोडक्ट होगा वो हो जाएगा x plus 5 times x plus 10 के बराबर। और आप चाहे तो इसको क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हैं। आप हम एक काम करते हैं, इसको मल्टीप्लाई करके ही देख लेते हैं। इस x प्लस 10 को पहले मैं x पे डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ और फिर 5 पे डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ। तो ये हो जाएगा x times x plus 10 plus 5 times x plus 10। x times x होता है x square, x times 10 होता है 10x, 5 टाइम्स x हो जाएगा 5x प्लस 5 टाइम्स 10 हो जाएगा 50। 10x प्लस 5x हो जाएगा 15x, तो ये हो जाएगा x square plus 15x plus 50 के बराबर, जो कि मेरा दिया हुआ एक्सप्रेशन, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन था। चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए कि मुझे कुछ दिया हुआ है, हम्म, कुछ ले लेते हैं x square minus eleven x plus twenty four करके। चलिए मान लीजिए हम ले लेते हैं। तो यहाँ भी सेम फंडा है, हमको करना सेम ही चीज़ है, एकदम फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे हम देख के इसको बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो ये नेगेटिव 11 है ये हो जाएगा मेरा a प्लस बी के बराबर, वो जहाँ पे हमने x plus a times x plus b के बात की थी, तो इस a और इस b का जो सम है वो x का कोफिशिएंट नेगेटिव 11 के बराबर होगा और इनका जो प्रोडक्ट होगा वो हो जाएगा 24 इस कांस्टेंट पार्ट के बराबर। तो बस इसी बात का ध्यान रख के इसको सॉल्व करते हैं। तो a प्लस बी ये हो गया मेरा नेगेटिव 11 और a टाइम्स b ये हो गया मेरा 24 के बराबर, 24 के बराबर। अब इसको देख के, इन दोनों इक्वेशन को देख के मैं यहाँ से क्या अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि पहली बात a और b दोनों का प्रोडक्ट 24 है, यानी कि a and b are of same sign, दोनों का साइन सेम होगा तभी एक पॉजिटिव प्रोडक्ट आया है। लेकिन ऊपर में दोनों का सम जो है नेगेटिव है, यानी कि दोनों को या, क्योंकि यहाँ पे या तो वो पॉजिटिव पॉजिटिव हो जाए या तो वो नेगेटिव नेगेटिव हो जाए, लेकिन अगर वो पॉजिटिव और पॉजिटिव होंगे तब मुझे एक नेगेटिव सम तो कभी मिलेगा नहीं। इसका मतलब दोनों को नेगेटिव ही होना पड़ेगा। देयरफॉर मैं पहले इक्वेशन को देख के बोल सकता हूँ कि A and B both Both are negative. ये साइन का फंडा थोड़ा ज़रूरी है। एक बार आपने इस चीज़ को समझ लिया फिर तो फैक्टर्स निकालना तो हम बचपन से करते आए हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि 24 के फैक्टर्स क्या-क्या होंगे। तो मैं क्या-क्या यहाँ पे कॉम्बिनेशन ले सकता हूँ, जैसे 1 टाइम्स 24 होता है 24। एक्चुअली चलिए अब सारे, इसके सारे फैक्टर्स लिख ही लेते हैं। 1 2 3 4 6 8 हो गया, 12 हो गया और 24 हो गया। अब हम किस दो फैक्टर्स को यहाँ से चुन सकते हैं ताकि मेरा प्रोडक्ट 24 आए और इसका सम नेगेटिव 11 आए। साइन का कॉम्बिनेशन आपको खुद से करना पड़ेगा और मुझे पता है कि दोनों ही नेगेटिव है। तो, तो, तो मान लीजिए अगर मैं ले लेता हूँ कुछ, हम्म, अब यहाँ पे थोड़ी दिक्कत हो रही है हमें सोचने में, क्योंकि अब इतने सारे वैल्यूज़ मिल गए, उनमें से हमको दो वैल्यूज़ चुनने हैं। इसीलिए जब भी हम इसके फैक्टर्स यहाँ पे लिखेंगे हम उसको प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखने की कोशिश करेंगे। जैसे या तो वन टाइम्स ट्वेंटी फोर होगा तो 24 और 1 दोनों कवर हो गए, या तो टू टाइम्स ट्वेल्व होगा तो 2 और 12 दोनों कवर हो गए, या तो मेरा three times three times eight होगा तो 3 और 8 दोनों कवर हो गए, 4 टाइम्स 6 होगा तो 6 और 4 दोनों कवर हो गए मेरे। तो अब मैं यहाँ पे क्या कॉम्बिनेशन ले सकता हूँ, 3 और 8, इनका सम 11 होता है, तो हाँ बस मुझे मेरा जवाब मिल गया। अगर मैं यहाँ पे नेगेटिव 3 और नेगेटिव 8 ले लूँ, नेगेटिव 3 और नेगेटिव 8, एक्चुअली इसको मैं चलिए साइन चेंज कर देते हैं, नेगेटिव 3 और नेगेटिव 8 ले लूँ तो इनका प्रोडक्ट 24 हो जाएगा और इनका जो टोटल सम है नेगेटिव 3 प्लस नेगेटिव 8 वो नेगेटिव 11 के बराबर होगा। तो मैं इसको देख के बोल सकता हूँ कि जो ए है वो मेरा नेगेटिव 3 हो गया और जो बी है वो मेरा नेगेटिव 8 हो गया। तो इस एक्सप्रेशन का जो बाइनोमियल प्रोडक्ट होगा वो हो जाएगा x minus three times x minus eight के बराबर। और आप चाहें तो इनको मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं कि हमको ये इक्वेशन यहाँ पे मिलती है या नहीं। चलिए और थोड़ा आगे बात करते हैं, कुछ और एग्जाम्पल्स यहाँ पे लेके इसके बारे में और इसको थोड़ा आसान बनाते हैं और सोचते हैं इसके बारे में। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक कुछ मान लीजिए ले लेते हैं x square minus fourteen plus five x, x square minus fourteen plus five x. तो जो मेरा प्रोडक्ट था ये वाला x plus a times x plus b, तो यहाँ पे मुझे इसको मल्टीप्लाई करके मिला था x square plus a plus b x plus a b. तो इसके हिसाब से जो ए प्लस बी है वो नेगेटिव 14 होना चाहिए, नेगेटिव 14, या फिर मैं गलत कर रहा हूँ कुछ, ध्यान दे यहाँ पे हम अक्सर गलती करते हैं क्योंकि a plus b negative 14 नहीं होगा। जो a plus B है वो x का कोफिशिएंट है, यहाँ पे x का कोफिशिएंट 5 है। एक्चुअली मैं इसको थोड़ा उल्टा करके लिख दिया गया है, इसको अगर मैं इसको रीअरेंज करूँ तो ये हो जाएगा x square plus five x minus fourteen, जो हम अभी तक ऊपर इसी फॉर्मेट में देखते आए हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो a plus B है वो x का कोफिशिएंट होता है, जो फाइव होगा वो a plus B के बराबर होगा और जो इनका प्रोडक्ट है a times b वो नेगेटिव फोर्टीन हो जाएगा। तो चलिए बस अब हम सेम चीज़ करते हैं फिर। तो a plus B मेरा हो गया फाइव और a times b हो गया मेरा नेगेटिव फोर्टीन। अब चूंकि एक नेगेटिव वैल्यू है तो मुझे एक बात तो यहाँ से पता चल गई, और वो बात ये है कि a और b जो है, a और b, a and b are of opposite signs, opposite O P P O S I T, sorry O P P O S S I T E, opposite signs, दोनों के साइन ऑपोजिट है, तभी मुझे एक नेगेटिव वैल्यू मिलेगा मल्टीप्लिकेशन पे। और पहला इक्वेशन यहाँ पे बोल रहा है कि दोनों का सम एक पॉजिटिव वैल्यू है, यानी कि इसको देख के मैं ये बोल सकता हूँ कि जो बड़ा वाला वैल्यू होगा वो नेगेटिव होगा, जो बड़ी क्वांटिटी होगी वो नेगेटिव होगी। तो बस चलिए अब हम इसको फैक्टर्स इसके ढूंढते हैं। तो नेगेटिव फोर्टीन, फोर्टीन के फैक्टर्स क्या क्या होंगे, वन और फोर्टीन, टू और सेवन। तो वन और फोर्टीन से तो मुझे उतना उम्मीद नहीं है क्योंकि वो कभी भी उसको मैं साइन वन कैसे भी चेंज कर दूं, मुझे फाइव तो उसका सम नहीं मिलेगा। हाँ, टू और सेवन यहाँ पे ज़रूर इंटरेस्टिंग है। अब चूंकि दोनों ऑपोजिट साइन के हैं तो मुझे दो कॉम्बिनेशन यहाँ मिल सकते हैं, नेगेटिव टू को या तो मैं सेवन से मल्टीप्लाई कर दूं या फिर टू को मैं नेगेटिव सेवन से मल्टीप्लाई कर दूं, दोनों मुझे नेगेटिव फोर्टीन दे देंगे, लेकिन सम मेरा आना चाहिए पॉजिटिव फाइव। तो क्या नेगेटिव टू और सेवन का सम फाइव होगा? हाँ, फाइव हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव टू प्लस सेवन है वो मेरा फाइव हो जाता है। तो बस ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा बी। तो मुझे दोनों फैक्टर्स अपने मिल गए, x plus of minus two यानी कि x minus two और x plus B यानी कि x plus seven. ये दोनों जो बाइनोमियल होंगे इनका प्रोडक्ट इसके बराबर हो जाएगा, इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन के बराबर हो जाएगा। चलिए चलिए कुछ और क्वेश्चंस यहाँ पे ट्राई करते हैं, थोड़ा और फंडे को क्लियर करते हैं और अब जल्दी जल्दी इसको हम करेंगे, इसमें ज़्यादा सोचेंगे नहीं हम। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास है कुछ x square minus x minus fifty six. अब इसको हमको फैक्टराइज करना है दो बाइनोमियल्स के प्रोडक्ट के फॉर्म में। तो मुझे पता है कि जो सम होगा a plus b, a plus b वो मेरा x के कोफिशिएंट यानी कि नेगेटिव, यहाँ पे है नेगेटिव x यानी कि इसका कोफिशिएंट है नेगेटिव वन, तो वो हो जाएगा नेगेटिव वन के बराबर। और जो दोनों का प्रोडक्ट होगा a times b वो इस कांस्टेंट पार्ट के बराबर हो जाएगा, यानी कि नेगेटिव फिफ्टी सिक्स के बराबर हो जाएगा।
तो बस चलिए अब सोचना शुरू करते हैं। और चूँकि इनका प्रोडक्ट एक नेगेटिव वैल्यू है तो ए और बी दोनों ऑपोजिट साइंस के होंगे। तो यहाँ से मैं देख के मुझे लग रहा है कि एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है, एट और सेवन, तो इनका मैं डिफरेंट कॉम्बिनेशन यहाँ से ले सकता हूँ। या तो मैं नेगेटिव एट को सेवन से मल्टीप्लाई कर दूँ, या तो मैं एट को नेगेटिव सेवन से मल्टीप्लाई कर दूँ। दोनों मुझे नेगेटिव फिफ्टी सिक्स देंगे, लेकिन मुझे उनका सम नेगेटिव वन के बराबर करना है। तो किस केस में इनका सम नेगेटिव वन के बराबर होगा? जब ये बड़ी क्वांटिटी नेगेटिव हो जाएगी, यानी कि ये वाली वैल्यू, क्योंकि negative eight plus seven negative one होता है। तो बस मुझे ए और बी दोनों के वैल्यूज़ यहाँ पे मिल गए। तो इसका जो बाइनोमियल प्रोडक्ट होगा वो हो जाएगा x plus of minus eight, यानी कि x minus eight, और दूसरा हो जाएगा x plus of b, यानी कि x plus of seven. और इस दोनों का जो प्रोडक्ट होगा इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें ये दिया हुआ इक्वेशन, सॉरी <laughs> दिया हुआ एक्सप्रेशन मिल जाएगा। मान लीजिए मान लीजिए मेरे पास है कुछ ऐसा कि एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, या फिर चलिए इसको नेगेटिव कर देते हैं, negative x square negative five x और प्लस ट्वेंटी फोर। अब इसको हमको फैक्टराइज करना है, दो बाइनोमियल्स के प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखना है, लेकिन यहाँ जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो नेगेटिव वन है, नेगेटिव वन। तो इसको पहले तो हम एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन करेंगे, तो उसके लिए मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से मैं ये नेगेटिव वन बाहर निकाल लेता हूँ, क्योंकि एक्चुअली में ये क्या है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ negative one times negative one times x square minus five x है, यानी कि फिर से यहाँ पे आ जाएगा negative one times five x, negative one times five x और प्लस ट्वेंटी फोर। तो प्लस ट्वेंटी फोर को मैं लिख सकता हूँ negative one times negative one times negative twenty four, बस। और बीच बीच में सब, मान लीजिए यहाँ पे बीच में हर जगह प्लस आया हुआ है, पॉजिटिव, सारे टर्म्स आपस में एडेड है, बस मैंने नेगेटिव वन अलग अलग यहाँ पे कर लिया। अब मैं नेगेटिव वन को यहाँ पे कॉमन निकाल सकता हूँ, तो मेरे पास आ जाएगा negative one times negative one times अंदर क्या बच जाएगा, x square plus five x minus twenty four. तो अब नेगेटिव वन तो बाहर आ गया, तो उसका लफड़ा तो खत्म। अब मुझे यहाँ पे ये क्वाड्रेटिक मिल गई जो कि अभी तक हम करते आए हैं। बस अब हम सेम लॉजिक यहाँ पे यूज़ करते हैं। यहाँ पे जो सम होगा ए प्लस बी वो हो जाएगा फाइव के बराबर, और जो प्रोडक्ट होगा ए टाइम्स बी वो हो जाएगा नेगेटिव ट्वेंटी फोर के बराबर। तो ए प्लस बी है मेरा फाइव और ए टाइम्स बी है मेरा नेगेटिव ट्वेंटी फोर, और चूँकि ये नेगेटिव है यानी कि और भी ऑपोजिट साइंस के हैं, तो क्या कॉम्बिनेशन मैं यहाँ से उठा सकता हूँ? तो लेट्स थिंक, चलिए सोचते हैं इसके बारे में।
क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं 24 के? हम्म, ध्यान रखना है कि उनका जो सम है वो 5 हो, होना चाहिए। तो मैं यहाँ ले लेता हूँ एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, हाँ एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे ये आपको बहुत जल्दी जल्दी आप दिमाग में सोच सकते हैं। आप दिमाग में 24 के फैक्टर्स चुनना शुरू करें तो मुझे समझ में आया कि एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, यानी कि एट और थ्री का ही मुझे कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा। तो या तो मैं ले सकता हूँ नेगेटिव एट को मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ, या तो मैं एट को नेगेटिव थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ, लेकिन इनका सम है पॉजिटिव वैल्यू, यानी कि मुझे बड़ा जो मेरा क्वांटिटी होगा वो पॉजिटिव होना चाहिए, क्योंकि 8 प्लस ऑफ माइनस थ्री यानी कि 8 माइनस थ्री फाइव होता है। तो बस मुझे ए और बी के वैल्यूज़ मिल गए यहाँ पे, ए हो गया मेरा 8, बी हो गया नेगेटिव थ्री। तो इसको ही मैं फैक्टराइज करके लिख सकता हूँ कि x प्लस ए यानी कि x plus eight times x plus b यानी कि x plus of minus three यानी कि x माइनस थ्री के बराबर ये वैल्यू मेरी यहाँ पे आ जाएगी। एक छोटी सी यहाँ पे चीज़ हमने छोड़ दी है, ये नेगेटिव वन, या नेगेटिव वन तो पिक्चर में है, इसको तो हम भूल भी नहीं सकते, आप गलती से भी इसको मत भूलिएगा, क्योंकि नेगेटिव वन से तो ये पूरा मल्टीप्लाइड ही था। ये जो यहाँ पे हमने फैक्टर्स लिखे वो इसको, इस पार्ट को हमने फैक्टराइज किया था, नेगेटिव वन तो हमारा जो का त्यों आ ही जाएगा। तो इसका जो फैक्टराइज फॉर्म होगा, इसको जब हम दो बाइनोमियल्स के प्रोडक्ट में लिखेंगे तो वो हो जाएगा negative one times x plus eight times x minus three. चलिए एक लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे कर लेते हैं, सेम इसी टाइप का। मान लीजिए मेरे पास है कुछ negative x square, negative x square plus eighteen x minus seventy two. अब यहाँ एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट नेगेटिव है, तो पहले तो हम इसको पॉजिटिव वन कर लेते हैं, तो मैं नेगेटिव वन कॉमन निकालूंगा। तो जैसे ही मैं बाहर नेगेटिव वन निकालूंगा, अंदर क्या आ जाएगा, अंदर बच जाएगा x square plus of eighteen x बन जाएगा negative eighteen x, negative seventy two बन जाएगा पॉजिटिव सेवेंटी टू, क्योंकि आप इसको मल्टीप्लाई करके आप देख सकते हैं negative one times x square negative x square होता है, negative one times negative eighteen x positive eighteen x हो जाएगा, और negative one times positive seventy two negative seventy two बन जाएगा। तो ये मेरा यहाँ पे आ गया। अब चलिए अब हम सेम फंडे से बस इसको भी यहाँ पे फैक्टराइज करते हैं। तो जो सम होगा ए प्लस बी वो हो जाएगा नेगेटिव एटीन के बराबर, जो प्रोडक्ट होगा ए और बी का वो हो जाएगा सेवेंटी टू के बराबर। और तो 72 के कौन-कौन से फैक्टर्स हो सकते हैं, तो ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू होता है, हाँ ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू होता है, और चूंकि ये पॉजिटिव वैल्यू है तो इसके दोनों फैक्टर्स को सेम साइन के होने पड़ेंगे। तो ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू हो गया, लेकिन यहाँ उनका सम तो नेगेटिव है, यानी कि मैं यहाँ ले लूँगा negative twelve times negative six, दोनों का प्रोडक्ट मुझे सेवेंटी टू दे देगा, और जब मैं दोनों को ऐड करूँगा negative twelve plus negative six, तो मुझे एक नेगेटिव वैल्यू नेगेटिव एटीन मिल जाएगी, यानी कि ये हो गया मेरा ए, ये हो गया मेरा बी। तो इसको मैं फैक्टराइज करके लिख सकता हूँ, ये नेगेटिव वन तो जो का त्यों आ गया, times x minus twelve times x minus six, ये इसका फैक्टराइज्ड फॉर्म हो जाएगा।